इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, यहाँ पर आपके Laptop में बैटरी सेवर का एक ऑप्शन मिलता है पावर एंड बैटरी के अंदर। तो बेसिकली इसकी सेटिंग्स हम कैसे करें यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। तो बैटरी सेवर में आने के लिए सबसे पहले आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करें और यहाँ पर सेटिंग्स के ऑप्शन पे आ जाएं। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे सिस्टम पे क्लिक करने के बाद पावर एंड बैटरी, ठीक है, इस पर क्लिक करें। अब आप नीचे देखेंगे बैटरी सेवर। तो बेसिकली इससे होगा क्या, आपको इस एरो पे क्लिक करना है। सबसे पहले लिखा हुआ है battery saver turn on now. तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपका बैटरी सेवर ऑन हो जाएगा। यहाँ पर इस तरीके से लोगो लिख कर आ जाएगा और बैटरी सेवर लिख कर आ जाएगा कि आपका ऑन है, ठीक है। बैटरी सेवर ऑन करने से होता क्या है, आपकी चार्जिंग Laptop की बहुत देर तक चलती है, ठीक है। इसके बाद नीचे ऑप्शन है turn battery saver on automatically at, यानी कि जैसे ही आपका Laptop की बैटरी सर्टेन अमाउंट तक पहुंचती है, सर्टेन परसेंटेज तक पहुंचती है, ऑटोमेटिक बैटरी सेवर ऑन हो जाएगा। तो डिफ़ॉल्ट में 20% रहता है, तो आप अपनी मर्ज़ी से सेट कर सकते हैं कब आपका बैटरी सेवर अपने आप ऑन हो जाना चाहिए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर lower screen brightness when using battery saver. तो अगर आप बैटरी सेवर ऑन कर लेते हैं तो आप क्या चाहते हैं कि आपकी स्क्रीन की ब्राइटनेस कम हो जाए, क्योंकि ज़्यादातर पावर डिस्प्ले ही लेता है, स्क्रीन ही लेती है। तो मैं रिकमेंड करूँगा इसको ऑन रखें, ठीक है। और बैटरी यूजेज आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कब कितने बजे कितना आपका बैटरी यूज़ हुई है, अब कब आपने यहाँ पर चार्ज लगाया था, एंड यहाँ पर कौन सी एप्लीकेशन कितना परसेंट आपकी चार्जिंग ले रही है, आप यहाँ पर सब देख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।